Hello everyone, welcome back to Gyan ka Basta. जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा होगा, आज का ये वीडियो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाला है। जी हाँ, अगर आपने भी अपने मास्टर्स में जूलॉजी सब्जेक्ट ऑप्ट किया है तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। इस वीडियो के थ्रू आपको आपके एमएससी जूलॉजी एग्ज़ाम के आगामी थर्ड सेमेस्टर एग्ज़ाम के डिटेल्ड Syllabus के बारे में बताया जाएगा। चूँकि ये वीडियो आपके लिए इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर होते हैं और जिनमें से फर्स्ट होता है आपके सब्जेक्ट पेपर का डिटेल्ड Syllabus और सेकंड है पीवाईक्यू। पीवाईक्यू यानी कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। तो इस तरह से आपको हमारे चैनल पर एमएससी जूलॉजी के डिटेल्ड Syllabus साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के वीडियो मिल जाएंगे। तो आइए देख लेते हैं एमएससी जूलॉजी के थर्ड सेमेस्टर के डिटेल्ड Syllabus को। तो आप देख सकते हैं आपके सामने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के Syllabus के बारे में बताया गया है, जो कि सेशन 2023 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा जो नया Syllabus या पाठ्यक्रम निर्धारित किया गया है उस पर बेस्ड होगा। और ये जो Syllabus है ये सेमेस्टर थर्ड के लिए होगा। फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के लिए Syllabus का वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया गया है, आप चाहें तो अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसे सर्च कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं थर्ड सेमेस्टर के डिटेल्ड Syllabus की चर्चा करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके थर्ड सेमेस्टर में जो चार पेपर होंगे रिटन, उनका टॉपिक क्या है पेपर टॉपिक के अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट पेपर होगा आपका principles of endocrinology, second paper है developmental biology and third paper है principles of ecology and wild life. Fourth paper के लिए यहाँ आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। चूँकि फोर्थ पेपर आपका इलेक्टिव है तो it means आपको दो ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन ऑप्ट करना होगा और वही आपका फोर्थ पेपर हो जाएगा फॉर the सेमेस्टर थर्ड, जो कि आपके यूनिवर्सिटी और कॉलेज के अकॉर्डिंग आपको ऑप्ट कराया जाएगा। तो आप देख सकते हैं फोर्थ पेपर के लिए जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वो होगा आपका फिशरी और सेकंड होगा इंसेक्ट इंटेमोलॉजी। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट है आपका morphology, physiology and development of fishes. तो यहाँ पर आपको फिशेस की मॉर्फोलॉजी, उनकी फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट के बारे में पढ़ना होगा अगर आप इसे ऑप्ट करते हैं। और अगर आपने ऑप्ट किया insect taxonomy, morphology and physiology, तो ये आपका हो जाएगा as a paper fourth for the semester third. तो इस तरह से ये चार पेपर रहेंगे आपके सेमेस्टर थर्ड के एग्ज़ाम के लिए। आइए एक एक करके इन चारों पेपर के डिटेल्ड Syllabus की चर्चा करते हैं। आपका ये जो पेपर है ये आपको चार यूनिट में डिवाइड देखने को मिलेगा। तो आइए देख लेते हैं यूनिट वाइज इन Syllabus को। सेमेस्टर थर्ड पेपर फर्स्ट आपका होगा प्रिंसिपल्स ऑफ इंडोक्राइनोलॉजी और फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत आपको प्रिपेयर करना है फंडामेंटल्स ऑफ इंडोक्राइनोलॉजी। तो यहाँ पर आपको इंडोक्राइनोलॉजी के फंडामेंटल्स के बारे में प्रिपेयर करना है। फंडामेंटल्स यानी कि आप देख सकते हैं इंडोक्राइनोलॉजी के जो भी बेसिक फैक्टर हैं इनके बारे में आपको पढ़ना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं इनका इंट्रोडक्शन, इवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव, हाइपोथैलेमस के स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में, आर्क्यूएट न्यूक्लियस क्या होता है, हाइपो फिजियोट्रॉपिक हार्मोन्स के बारे में, pituitary gland, structure and functions of adenohypophysis, neurohypophysis, pars intermedia, thyroid gland, biosynthesis and chemistry of thyroid hormones, mechanism of action, biological action, thyroid hormone, pancreas, insulin, glucagon and other secretion. तो इस तरह से आप देख सकते हैं फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत आपको इंडोक्राइनोलॉजी के फंडामेंटल्स के बारे में जो भी प्रिपेयर करना है वो कुछ इस तरह से दिया गया है। इन टॉपिक्स को आपको बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करना है पेपर फर्स्ट के लिए। नेक्स्ट देखिए सेकेंड यूनिट में आपको जो भी टॉपिक प्रिपेयर करना है वो कुछ इस तरह से मैंने ब्रैकेट आउट कर दिया है। देखिए chemical regulation of feeding and digestion, endocrine regulatory molecules, chemical classification of hormones, hormone receptors, mechanism of hormone action, neurotransmitters and neuropeptides, regulatory pathways. तो इस तरह से ये सेकेंड यूनिट के लिए दिया गया था Syllabus. नेक्स्ट देखिए थर्ड यूनिट में आपको जो प्रिपेयर करना है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
Neuro endocrine integration, hypothalamus hypophyseal axis, feedback mechanism, adrenal gland cellular organisation, catecholamines and general adaptation syndrome. Next देखिए फोर्थ यूनिट में आपको प्रिपेयर करना है। फोर्थ यूनिट में आप देख सकते हैं ये जो मैंने ब्रैकेट के अंदर किया है, इन टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है। Endocrine regulation of homeostasis, hormones and homeostasis, electrolytes and water balance like renin angiotensin system, energy homeostasis, parathyroid gland, calcium homeostasis, endocrine regulation of bone morphogenesis. तो इस तरह से फर्स्ट पेपर के लिए इन चार यूनिट को आपको प्रिपेयर करना है। आपको एग्जाम में इन चारों यूनिट से क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह से आपको कोई भी यूनिट स्किप नहीं करनी है। हर यूनिट से एग्जाम में क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं सेमेस्टर थर्ड के सेकंड पेपर, जिसका टॉपिक है डेवलपमेंटल बायोलॉजी। तो फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत आप देख सकते हैं दिया गया आपका जो Syllabus है वो कुछ इस तरह से है। और फर्स्ट यूनिट में आपको प्रिपेयर करना है basic concepts of development, development के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में, potency, commitment, specialisation, induction, competence, determination and differentiation, morphogenetic gradients, cell fate, cell lineages, stem cells, genomic equivalence and cytoplasmic determinants, imprinting mutants and transgenics in analysis of development. Next देखिए सेकेंड यूनिट में आपको प्रिपेयर करना है इन दिए गए टॉपिक्स को, gametogenesis, fertilization and early development. तो इस तरह से आपको gametogenesis, fertilization and early developments के दिए गए टॉपिक को प्रिपेयर करना है, जैसे कि production of gametes, cell surface molecules in sperm egg recognition in animals, zygote formation, cleavage, blastula formation, embryonic fields, gastrulation and formation of germ layers in animals. ये तो थी सेकेंड यूनिट के लिए दिए गए Syllabus की बात। नेक्स्ट आते हैं थर्ड यूनिट पे। थर्ड यूनिट के अंतर्गत आपको प्रिपेयर करना है इन टॉपिक्स को, morphogenesis and organogenesis in animals. Animals में मॉर्फोजेनेसिस और ऑर्गेनोजेनेसिस के प्रोसेस के बारे में, cell aggregation and differentiation, pattern formation in Drosophila, Amphibia and chick, organogenesis, vulva formation, eye lens induction, limb development, regeneration in vertebrates, differentiation of neurons, post-embryonic development, larval formation, metamorphosis, environmental regulation of normal development, sex determination. तो इस तरह से ये था थर्ड यूनिट में दिया गया Syllabus. नेक्स्ट है फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट में आपको प्रिपेयर करना है programmed cell death, ageing and senescence. तो इस तरह से सेकंड पेपर के लिए यूनिट वाइज दिया गया ये आपका Syllabus था। नेक्स्ट आते हैं थर्ड सेमेस्टर के थर्ड पेपर पे, जिसका टॉपिक है principles of ecology and wild life theory. Next देखिए, फर्स्ट यूनिट में आपको थर्ड पेपर के लिए जो Syllabus दिया गया है वो कुछ इस तरह से है और इसके अंतर्गत आपको पढ़ना है दी एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट के बारे में और एनवायरनमेंट के फिजिकल, बायोटिक, केमिकल फैक्टर्स के बारे में, physical environment, biotic environment, biotic and abiotic interactions, habitat, niche, concept of habitat and niche, niche width and overlap, fundamental and realized niche, resource partitioning, character displacement, population ecology, characteristics of a population, population growth curves, population regulation, life history strategies like R and K selection, concept of metapopulation, death and dispersal, intertemic extinctions, age, structured and population. Next आते हैं सेकंड यूनिट पे। सेकंड यूनिट के अंतर्गत आपको पढ़ना है इन टॉपिक्स को, स्पीसीज इंटरेक्शंस, किस तरह से स्पीसीज में इंटरेक्शंस होता है, टाइप्स ऑफ इंटरेक्शंस कितने टाइप के होते हैं, inter specific competitions, herbivory, carnivory, pollination, symbiosis, community ecology, nature of communities, community structure and attributes, level of species diversity and its measurement, edges and ecological succession, types, mechanism, changes involved in succession, concept of climax. तो इस तरह से सेकेंड यूनिट के अंतर्गत इन टॉपिक्स को आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है और इन्हीं यूनिट में से आपको एक क्वेश्चन इन पर्टिकुलर टॉपिक्स पर एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं थर्ड यूनिट पे और इसके अंतर्गत आपको प्रिपेयर करना है इकोसिस्टम इकोलॉजी।
और इसके अंतर्गत इकोसिस्टम स्ट्रक्चर, इकोसिस्टम के फंक्शंस के बारे में, energy flow, mineral cycling like carbon, nitrogen, phosphorus cycle, primary production and decomposition, structure and function of some Indian ecosystem, terrestrial, forest, grassland and aquatic, fresh water, marine and estuarine, biogeography, major terrestrial biomes, theory of island biography, biogeographical zones of India. तो ये था थर्ड यूनिट में दिया गया Syllabus. नेक्स्ट आते हैं फोर्थ यूनिट के लिए। फोर्थ यूनिट के अंतर्गत आपको इन दिए गए टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है और इनका टॉपिक है अप्लाइड इकोलॉजी। इकोलॉजी किन किन सेक्टर्स में अप्लाई किया जाता है, इनका क्या यूज़ है, environmental population, global environment changes, biodiversity status, monitoring and decommon decommentation, major diverts of biodiversity changes, biodiversity management approaches, conservation biology, principle of conservation, major approaches of management, Indian case studies on conservation management strategy like Project Tiger, biosphere reserve. तो इस तरह से ये था थर्ड यूनिट के लिए दिया गया Syllabus. नेक्स्ट आते हैं फोर्थ पेपर के लिए, जो कि होगा आपका इलेक्टिव। और अगर आपने ऑप्ट किया फोर्थ पेपर में morphology, physiology and development of fishes, तो इन चार यूनिट में दिया गया Syllabus होगा प्रिपेयर करना आपको। फर्स्ट यूनिट में आप देख सकते हैं outline of functional morphology, second unit में physiology of digestion, respiration, excretion, osmoregulation and reproduction like gonad role, hypothalamus, hypophyseal hormones in reproduction. Third unit के अंतर्गत आपको प्रिपेयर करना है trends in the classification of fishes. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विभिन्न फिशेस के बारे में आपको इनके क्लासिफिकेशन के बारे में स्टडी करनी है। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ यूनिट पे। फोर्थ यूनिट के अंतर्गत आपको प्रिपेयर करना है breeding techniques, bund breeding, types of bunds, hypophysation definition, hormones responsible for induced breeding, preparation of gland suspension for injection and doses, collecting, rearing and selection of brooders, synthetic hormones used in induced breeding. तो इस तरह से अगर आपने फिशरी ऑप्ट किया as a paper fourth for the semester third, तो इन चारों यूनिट को आपको प्रिपेयर करना है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं।
और यकीन मानिए इन दिए गए Syllabus से ही आपको एग्जाम में क्वेश्चंस पुटअप किए जाएंगे, बशर्ते इन दिए गए टॉपिक्स को आपने अच्छे से प्रिपेयर किया हो और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को तैयार किया हो। नेक्स्ट आते हैं, अगर आपने फोर्थ पेपर में ऑप्ट किया insect taxonomy, morphology and physiology, तो फर्स्ट यूनिट के लिए दिया गया Syllabus कुछ इस तरह से होगा। Study of the morphology, development, metamorphosis and evolution of insects. Next देखिए, सेकेंड यूनिट में आपको पढ़ना होगा इंसेक्ट्स के physiology like digestion, excretion, metamorphosis and diapause including endocrine aspects. Next third unit में आपको पढ़ना है and outline classification of insects. Insect को किस तरह से क्लासीफाई किया गया है, इनके characters, identification, economically important families, social insects कौन से होते हैं, इंसेक्ट हार्मोन्स क्या होते हैं और कौन-कौन से होते हैं, इनको प्रिपेयर करना है थर्ड यूनिट में। एंड लास्ट है फोर्थ यूनिट में आपको प्रिपेयर करना है इनका डिस्ट्रीब्यूशन, इंसेक्ट का distribution, bionomics of the following order like Thysanura, Orthoptera, Diptera, Isoptera, Mallophaga, Hemiptera, Dictyoptera, Thysanoptera, Lepidoptera, Hymenoptera and Coleoptera. तो इस तरह से दिए गए डिस्ट्रीब्यूशन और ऑर्डर्स को प्रिपेयर करना है। तो ये था आपका MSc Zoology 3rd Sem के लिए डिटेल्ड Syllabus. आशा है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और एमएससी जूलॉजी से रिलेटेड अन्य वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपके सेमेस्टर फोर्थ के डिटेल Syllabus को कवर करते हुए। Till then stay happy, stay connected. Thank you for watching this video guys. Please like, share and subscribe this channel and don't forget to share your question paper with us.